हेलो बच्चों, अब देखिए आपका ये दूसरा जो पेपर है इनका inorganic Special जो एमएससी फाइनल Chemistry के बच्चे हैं, that is photo inorganic chemistry 2022 का मैं पेपर आपको शेयर कर रही हूँ, CH-506। इसमें यूनिट फर्स्ट का क्वेश्चन देखिए, write short note on quantum yield, ठीक है, फोटोकेमिकल रिएक्शंस के लिए आती है ये। दूसरा है explain the primary and secondary photochemical processes. अगर आपको इनके आंसर्स देखने हैं बच्चों तो मेरे कुछ वीडियोस में मैंने आपके ये शेयर किए हुए हैं, मेरी प्लेलिस्ट में भी है, आप ज़रूर देख सकते हैं इनके आंसर्स। इसका सेकंड क्वेश्चन और में है, discuss the energy dissipation by radiative and non radiative processes, जिनमें रेडिएशन होते हैं और जिनमें नहीं होते हैं, जैसा कि आपको पता है, है ना, फोटोकेमिकल रिएक्शंस में तो उनकी एनर्जी डिसिपिएशन जो होती है वो बतानी है। What is the difference between fluorescence and phosphorescence. आप बेटा इन सबका आपको बच्चों मिल जाएगा आ, मेरा वीडियो लेक्चर। क्वेश्चन बी देखिए, write short note on Franck Condon principle. आपको फर्स्ट और सेकंड में से कोई एक ही करना है, ठीक है। यूनिट सेकंड पे देखिए, discuss the acid base strength of excited state with suitable example. और इसमें जो सेकंड ऑप्शन में है क्वेश्चन फोर्थ नंबर का, write a note on bimolecular deactivation mechanism of the excited molecule. इन दोनों में से भी आपको एक ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। यूनिट थर्ड में क्वेश्चन फिफ्थ है, discuss the charge transfer excitations in metal complexes. और ऑप्शन में है और sixth question, describe electronically excited state of metal complexes with suitable example. ये सब 10-10 नंबर के हैं बच्चों, 50 मार्क्स का पेपर होता है क्योंकि specialisation का। फिर यूनिट फोर्थ में देखिए आप, explain the photo substitution and photo reduction with suitable example. ये क्वेश्चन सेवन है आपका, जिसमें आपको फोटो सब्सटीट्यूशन और फोटो रिडक्शन बताना है और इसका एग्जाम्पल देना है। और आप कोशिश करें कि आप अगर दो एग्जाम्पल दे पाएँ तो आपके लिए अच्छा रहता है मार्किंग के लिए। और अगर आपको याद नहीं है तो गलत ना लिखें, कोई एक एग्जाम्पल भी चलेगा, but two example is more appropriate. इसमें ऑप्शन में क्वेश्चन एट्थ पूछा गया है, discuss the redox potentials of the excited states with suitable example. तो इन दोनों में से आपको कोई एक करना है, सेवन्थ एंड एट्थ में से। यूनिट फिफ्थ में देखो, explain the reducing and oxidising character of बेटा रूबिनियम बाइपिरिडाइल का जो कॉम्प्लेक्स है वो दिया गया है, इसका आपको ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग दोनों ही कैरेक्टर समझाने, यानी आपको इसके रिएक्शन भी बतानी है, सिर्फ इसका मेंशन नहीं करना, आपको इसके रिएक्शन करके बतानी है किसमें ये एज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट काम कर रहा है और किसमें ये एज रिड्यूसिंग एजेंट काम कर रहा है।
फिर इसमें ऑप्शन में क्वेश्चन टेन है discuss in detail carbon dioxide reduction and fixation, है ना, सी ओ टू साइकिल जिसको हम कहते हैं, उसका आपको डिटेल में डिस्कस करना है रिडक्शन और फिक्सेशन। तो अगेन मैं आपको यही कहूँगी कि आप इसको प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैक्सिमम बच्चों को इसका बेनिफिट मिल पाए। थैंक यू सो मच बच्चों।